पिछले पार्ट में इसी विशे पर कि ब्रह्म क्या है और उसको हम कैसे महसूस कर सकते हैं या उसका किस तरह से उसको समझ सकते हैं इस पर हमने विचार किया उसी संधर्व में आज मैं कुछ आगे और बातें उसी पर बताऊंगा पिछले सेशन में हमने देखा कि ब्रह्म जो इस जगत के उत्पती का कार्ण है इसका सवरक्षन करता है और फिर पूर्णता को प्राप्त करके वह उसी ब्रह्म में उसका डिसलिजन हो जाता है उसी में उसकी स्माप्ती हो जाती है और वैस्वेम अपने में लीन हो जाता है और फिर इस सैकल की दुबरा चलता रहता है इस तरह से हमने समझा कि ब्रह्म जो है और उसका यह जो मैनिफेस्टेशन है यह मैनिफेस्टेशन परिवर्तिन शील है और यह इसकी एक उमर है इसकी एक स्पेसिफिक पिरिड के लिए सत्ता है और उसके बाद ये पुनह समाप्त हो जाता है और फिर दुबारा से यह क्रियेट होता है और यह समाप्ति के रुद्पति का साइकल जो है वह चलता रहता है इसको ब्रह्मा की सो दिनों के बराबर इसकी उम्र माने गई है और उस उम्र को जब निकाला गया मैथेमेटिकली और आज के विज्ञानिक तरीकों से जो इस युनिवर्स के कल्पना की गई उम्र वह लगभग एक जैसी है काल सेगन ने कहा कि यह शायद एक एक एकसिडेंटल सिमिलरिटी है लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि यह एकसिडेंटल सिमिलरिटी नहीं बलकि एक सोचा समझा निशकर्स था जो हमारे सियर्स ने हमारे पूरू जो ने इसी धरा पे इस हाइपोथेसिस का निर्मान किया और हमारे जितने भी प्राचियन गरंथ हैं उन सब में इनका विवरन किया वह विवरन बिलकुल सापेक्ष है सापेक्ष यानि कि किसी रेफरेंस में बताया जाता है लेकिन उसके तथ बिलकुल सही है अब प्रश्ण उठता है कि इस ब्रह्म को जो इस जगती का उत्पन करता भी है और नियनता भी है और उसी में ये स्थित है उसको कैसे हम जान पाएं सबसे पहले बात उसमें मैंने कही कि हमें इसका ग्यान बुद्धी द्वारा ही हो सकता है लेकिन हम सब प्रानी अलग लग तरह की बुद्धी लेकर के जन्म लेते हैं जो शायद हमारे पूर्व जन्मों के काम पे या प्रवर्तियों पे या हमारे कर्मों पे निर्भर करता हो हमने जाना कि एक बुद्धी है जो बिलकल शुद्ध बुद्धी है जो बिलकल सात्वी विचार का है वो हर विचार को समझता है और उसको समझने के शक्ती रखता है दूसरी बुद्धी तटस्थ बुद्धी है जो कहीं भी इदर उदर कोई साइट नहीं लेना चाहती वो तटस्थता से सिरफ एक दर्शक की तरह वह देखती है और उसकी नए जानने के इच्छा होती है नए ही उस तरफ वो प्रयास करता है उसे हम तटस्थ बुद्धी कहते हैं तीसरी बुद्धी हमने कहा कि वेपरित बुद्धी है यानि कि जो हमेशा तर्क का साहरा लेता है रिजनिंग का साहरा लेता है और उस रिजनिंग के अधार पे अपना जज्जमेंट बनाता है और उसी जज्जमेंट को वो अपना ग्यान समझता है यानि कि प्राप्त तथिओं के आधार पर जिनको उसने जाना प्रहुत नहीं ुसके 54 उसकि और इसको मानना तम्हें सरक्त्रích कूह कर्किती चनाना का प्रभाव देखता है कि पूरोजों का जो विचार है उस पे विश्रद्धा रखता है और उसको भी एक्स्प्रोर करता है उसको मानता है तो यह जो स्वरूपा बुद्धी वाला वेक्ती है जो शुरूती पे विश्वास करता है शुरूती हम इसलिए कहते हैं कि पहले नॉलेज जो है इस खंड में वो लिखने के बजाए मुख से याने के जीबा से याने के शब्दों से याने के लेंगयज और मेमोरी के साथ इसको एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में पास किया जाता था इसलिए वो शुरुती कहलाई शुरुती यारे के सुनना धिरे धिरे उन्होंने इसको लिखना शुरू किया और लिखने के बाद में जैसा हम सब जानते हैं पहली जो दुनिया में किताब लिखी गई वो वेद थे और सबसे पुरारी किताब भी हमारी वेदी है और उसके बाद में लीपी का विकास हुआ और सब चीजे लिखी गई और किताबों की उत्पती हुई और हर चीज बुक्स में लिखी गई लेकिन हमें ये जानना होगा कि जो कुछ भी समझना होगा कि जो कुछ भी हम इस विश्व में सुन सकते हैं देख सकते हैं कुछ भी ग्यान प्राप्त कर सकते हैं वे सब हमारी जो ग्यानेंद्रियां हैं उन्हीं के द्वारा कर सकते हैं और ग्यानेंद्रियों की एप्रोच इनकी पैट सिर्फ मस्तिष्क तक है ब्रेन तक है और दूसरी बात इंद्रियों का ये रहता है कि ये सिर्व बाहिय चीजों को interpret कर सकती है ये बाहिय वस्तुओं को interpret कर सकती है उन वस्तुओं को जिनका जो पांच हमारी इंद्रियां है उनके साथ में interaction होता है यानि कि वो हमारी इंद्रियों के संपर्क में आते है उन्ही चीजों को ये इंद्रियां नाक के द्वारा आँखों के द्वारा कानों द्वारा माइंड के द्वारा मस्तिश्क की जो क्रिया है उसके द्वारा और स्किन के द्वारा और दूसरी अन्य इंद्रियों के द्वारा वो जान करके लेकिन ये सारी information जो मिलती है वो brain में process होकर brain तक ही उसका निर्ने होता है ये brain से परे आगे नहीं जा सकती लेकिन जो सत्य है जो ब्रहम है जो ब्रहमिन है वह तो उससे beyond है वो तो सब में एक ही है वह तो सब में एक विद्ध की धारा की तरह सब में एक जैसा ही प्रभावित करता है और सब में वो एक current की तरह या एक वेव की तरह सब में स्थित है वे सर्व्याप्पे है वो हर चीज में है जीव नर्जीव में हर चगे उसकी उपस्थित ही है पर उसकी उपस्थित के कारण ही यह सब जो विश्व है यह सब जो आपका आच्छदन जो दिखाई देता है हमको वो सब है तो उस तक पहुँचने के लिए हमारी इंद्रिया इंक्लूडिंग मस्तिश्क या ब्रेन वो नहीं है तो फिर इनको कैसे इनका इनको समझा जाए उनको समझने के लिए हम अनभूती का साथ लेते हैं अनभूती यह इन सब इंद्रियों का विशय नहीं है जो इंद्रियों से ब्योंड जो भी हमें अहसास होता है या जो भी हम प्राप्त करते हैं या जो भी एक निर्ने पर या एक एहसास पर पहुंँचते हैं, उस सब को हम अनभूती, अनभव या experience कहते हैं, तो ब्रह्मा जो है वो एक अनभूती का विशे है, वो एक समझ का विशे है, वो एक experience का विशे है, जो ग्यानिंद्रियों से परे हैं, जब वो ग्यान इंद्रियों से है और हमारी अप्रोच इस दुनिया में इंट्रेक्शन करने के लिए एक्स्टरनल वर्ड को इंट्रेक्ट करने के लिए हमारे पास एक मात्र साधन हमारी इंद्रिया हैं और इंद्रियों से परे हमें जाकर के उस ब्रह्म को या परम सत्य को हमने पहश्चानना है तो उस स्थिति में हम जो हमारी स्वरुपा बुद्धी है या फिर शुद्ध बुद्धी के साथ में जब हम प्रयत्र करते हैं तो वह प्राप्त किया जाता है जो तरस्थ बुद्धी वाले वेख्ति या बृत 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 वेख्ति वाले वेख्ति हैं, वो भी कर सकते हैं, लेकिन उनको बहुत ही अधिक प्रयास करना पड़ेगा। कि उनकी ततुस्तBuddhi या पृत बुद्धि हमेशा रस्ते में आकर खड़ी होगी। कि भृत बुद्धि वाला वैक्ति वो हमेशा तर्क बात को समझना चाहेगा। स्तेटमेंट से या साइन्टिफिक फैक्ट से उस चीज़ को समझना चाहेगा। उसको प्रमान चाहिए वो बिना प्रमान पर किसी चीज़ पर विश्वास नहीं कर सकता क्यों उसमें शुर्थी के प्रते शद्धा या दूसरों के एक्स्पिरियंस के लिए कोई शद्धा नहीं है लेकिन यहां तो प्रश्ण अनभूती का है जिसको नए एक्स्प्लें किया जा सकता है नए बताया जा सकता है वह तो केवल मात्र एक दूसरे व्यक्ति को अनभूत कराई जा सकती है उसके द्वारा ही और वह अनभूती भी इंद्रियों से परे है मस्तिष्ष परे है मस्तिष्ष एक मेकेनिक वर्क है वो computer की तरह एक feed कियावा program है मस्तिष्ष बिल्कुल एक प्रोग्रामट वे में कारय करता है लेकिन भ्रह्म जो है वो उससे beyond है उससे अलग है उससे परे है तो इसलिए उसको करने के लिए आपको एक ऐसे गुरू की आवशक्ता पड़ेगी जिसने वह प्राप्त कर चुका है ब्रह्म को प्राप्त कर चुका है तो वह अपने experience से अपना एक रस्ता बताएगा वो आपको guide करेगा कि आप इस रस्ते पे चले वह स्मृती से मनन का हो सकता है मनन से प्रफाउंड मेडिटेशन जो जिसे हम धान कहते हैं निद्याशन कहते हैं उसके दवरा उन परक्रियाओं के दवरा वह आपके इंद्रियों से परे आपको ले जाएगा और फिर आपको उस प्रह्म का सत्य का आपको एहसास करवाएगा फिर मैंने कह रहा हूँ कि वह एक मात्र महसूस करने की चीज होती है उसको सिरफ एक अनभूत किया जा सकता है अनभूती की जा सकती है उसको एक्सपिरियंस किया जा सकता है लेकिन वो भी एक्सपिरियंस इस परकार होता है ध्यान द्वारा या मेडिटेशन के द्वारा या योग द्वारा कि जिसको आप दूसरों को एक्स्प्रेन नहीं कर सकते उसको राइटिंग में या शब्दों में आप बियान नहीं कर सकते वेक्योल मात्र आपके द्वरा ही आपके आपको उसको आप अनभूत कर सकते हैं मैंने कुछ ऐसे व्यक्तियों को देखा है जो इससे अनभूत होते हैं वो मेरी या आपकी तरह ही बिल्कुल साधारन व्यक्ति हैं वो साधारन तया आपको सब जगे मिलते हैं लेकिन अपने आपको आपसे अलग कभी नहीं लगेंगे बिलकुल सधारन आपकी तरह ही आपके साथ जैसा ही सोचते हुए आपके जैसे ही सधारन जीवन जीते हुए मिलेंगे लेकिन वो उस सत्य को अनभूत कर सुके होते हैं और वह सिर्फ आपको उनके संपर्क में आने प इसलिए बिल्कुल वो आप निर्पेक्ष भाव से जीते हैं जैसे कबीर ने कहा है नाकाउ से दोस्ती नाकाउ से बैर वाली स्थती वो बिल्कुल मुक्त भाव से जीवन जीते हैं बड़े साधरन से तरीके में कोई उनमें ऐसा परिवर्तन नहीं आ जाता कि वो बहुत की तरह पॉलिटिकल बालक की नहीं वो पॉलिटिकल बालक तो कुछ अलग होते हैं वो बिलकल बाल सुभाव वाले बिलकुल आपको सीधे साधे और बहुत अच्छे सच्छे आदमी नजर आएंगे और उस बात को अगर आप समझ जाते हैं या आपको एहसास हो जाता है कि ह यह वेक्ति विग्य है यह वेक्ति ब्रह्म को अभिभूत कर चुका है तो आप उसके संपर्क में रह करके उसको गुरू बना करके अगर वो आपको एकसेट करता है तो शायद उस रस्ते पर ले जाकर के ध्यान के रस्ते पर ले जाकर मेडिटेशन के द्वारा या और बक्रि का एसास करवा सकता है उसकी अनभूती करवा सकता है आपको समझ आने पर कोई आपको सोचे कोई तांतरिक विद्या प्राप्त होगी या आप बहुत बड़ी आप में कोई शक्ती आ जाएगी ऐसा कुछ भी नहीं होता बाकी जबकी बलकी आप सब जो आपके पास शक्तियां ह हैं वो बिलकुल एक बालक की तरह एकदम साधारन विक्ती लेके और बड़े सधारन तरीके से इस जीवन को लेगा उसको नहीं सम्मान की इच्छा है ना किसी और चीज की इच्छा है जैसा गीता में स्थित प्रग्य का वर्नन किया गया है जिता आत्म ना प्रशांत से शी उसकी स्थिती है वो वहाँ पे स्वेम रहता है इस परकार का वद्नन गीता में आता एक प्रिशन जो अर्जन को कहते हैं तो उसी भाव से फिर वविक्ती इस जीवन में जीता है तो यह था थोड़ा बहुत इसके करन मेरे पिछले सेशन में यह इनकंप्लीट रह गया था इस पूरी बात को मैं बता नहीं पाया था इसलिए मैंने सोचा आज मैं उसको थोड़ा सा कंप्लीट कर देता हूं वैसे यह कंप्लीट अभी नहीं हुआ है जब और मौका लगेगा तो मैं इस पर जुरूर बोलूगा धन्याबाद